प्रित्पक्ष मेरा लगता है उसके आयूजन जो होने वाला है उसका निरिक्षन करने ऐसे में सबसे पहले वो गए विश्नुपद मंदिर में पूझा आर्चना करने लेकिन चूप तब हो गई जब उनके साथ बिहार सरकार में मंत्री इज्रायल मंसूरी भी साथ में मंदिर चले गए जी हाँ आपको बता दे कि उस मंदिर में साफ साफ लिखा हुआ है कि हिंदू धर्म के अलाबा कोई भी धर्म के लोग उस मंदिर में परवेश नहीं कर सकते हैं पर क्या था बिहार की राजनिती गर्मा गई हरोर इसी की चर्चा हो रही है लेकिन इस पर सबसे बड़ा बयान तेजस्वी यादब का सामने आया है जी हा तेजस्वी यादब क्या कुछ कह रहे हैं जब उनसे ये सवाल के आ गया कि कैसे एक मुसल्मान मंत्री उस मंदिर में चले गया तो इस पर उनका जवाब सुनिए कि कैसे वो जवाब दे रहे हैं और क्या कुछ कह रहे हैं अब निर्मान मंत्री जी का रस्ताव आया कि एक बड़ चल के मेलेस का और जो हमारे मानने मंत्री जी लोग का जो नया कॉम्प्लेक्स पना है उसकी समिक्षा की जाए समय था तो आम लोग बोले कि चल चल यह देख लेते हैं क्या अब जल्चे जल्द हम लोग जो हैं बिना कोई देरी से हम लोग सब्लोग अपने जिम्मेदारी को निभाईर है जब्दा के प्रतिकाम करना है और जब तक हम लोग सेटिल नहीं करेंगे क्योंकि आप लोग जानते हैं बड़े संख्या में लोग जो हैं जर्पत्रिदियों से मिलने भी आते हैं आत्रा की चीजे होती है तो एक बार अलोट वोट भी सब लोगों को करना है ताकि सब लोग अपने काम में लग तो अच्छी पहल है तो आप लोग समिश्या का करने अजिए पिलगाता आपके नए मंसूरी जी जु गया है वोग साथ चले गहिए और ये कहना कि मुस्लिम में हिंदू मुस्लिम ने जागा इस अब तो बात जन्ता पाटि ओए के लोग के लोग अख्यला बेला है हम लोग तो लेकिन उनके साथ जो मंतरी थे विहार सरकार में असोग चौधरी वो साथ थे और उन्होंने साप लबजों में कहा कि ये सब भाजपा करती है कि कहा हिंदू जाएगा, कहा मुसल्मान जाएगा, कहा हिंदू नहीं जाएगा और कहा मुसल्मान नहीं जाएगा हम ये सब नहीं मानते हैं और जब उनसे बोला गया कि उस मंदिर में साप साप लिखा हुआ है कि गैर हिंदू का परवेस वरजीत है तो उन्होंने कहा कि मंतरी जी को ये बात पता नहीं थी इसलिए वो चले गया हाला कि अब देखना होगा कि भाजपा इसे में मुद्धा बन कि पांगनी चाहिए ऐसे में आप देखने वाली बात होगी कि आगे इस मामले में क्या कुछ किया जाता है या क्या कुछ होता है हाला कि आपको बता दे कि त्यस्वी यादाब और असोक चौधरी जहां मिनिस्टर का कॉम्पलेक्स बन रहा है उसका निरिक्षन करने गया थे और उसी दोरान नहीं सारी बात ही साजा की आप देख रहें ब्यार इस सोट समान साथ बने रहें चानल को सब्सक्राइब करें फिस्वी पीच को लाइक करना बिलकुल भी ना भूले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद